Hello everyone, welcome to the Legal Precepts channel. मैं हूं महाश्वेता पटनायक। आज इंडियन पेनल कोड के सेक्शन 85 और 86 को डिस्कस करेंगे। इसे डिस्कस करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नशे की हालत में अगर किसी से अपराध हो जाए तो फिर वो लायबल होगा या नहीं, ये सब डिस्कस करने से पहले समझ लेते हैं INTOXICATION यानी मत्तता किस वजह से होता है। बहुत सी वजह से किसी को नशा हो सकता है, जैसे कि कोई केमिकल लेके हो सकता है, यानी जैसे कि अल्कोहल या कोई नशीली दवाई, चरस, गांजा, भांग या कोई नारकोटिक ड्रग्स लेके भी इंटॉक्सिकेट हो सकता है। नशे में होने के वजह से व्यक्ति अपने सोचने समझने की शक्ति खो देता है, क्या सही है गलत है फर्क नहीं कर पाता है, अपने कॉग्निटिव फैकल्टी खो देता है। उसके द्वारा किया गया कार्य का अंजाम क्या होगा उसके समझ में नहीं आता है। जब व्यक्ति कुछ सोच ही नहीं पाता है तो अपराध करने के लिए कैसे सोच सकता है, यानी यहाँ पे मेंटल एलिमेंट एब्सेंट होता है। किसी भी अपराध में अगर मेंटल एलिमेंट यानी मेंस रिया एब्सेंट होता है तो उसे अपराध नहीं माना जाता है। इसके ऊपर हम पिछले वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। नशे की हालत में व्यक्ति के द्वारा किया गया अपराध को जनरल एक्सेप्शन चैप्टर में इसीलिए दिया गया है कि व्यक्ति नशे की हालत में अपने कॉग्निटिव फैकल्टी खो देता है। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि नशे की हालत का फायदा हर अपराधी को मिल जाएगा। INTOXICATION दो तरीके से होता है, एक होता है वॉलंटरी और दूसरा होता है इनवॉल्यूंटरी INTOXICATION। सेक्शन 85 में इनवॉल्यूंटरी INTOXICATION के ऊपर कहा गया है, जब किसी को उसके इच्छा के विरुद्ध या नॉलेज के बिना उसे नशा कराया गया हो, नशे के कारण उसके समझ में कुछ नहीं आता है और वो ऐसे केस में अगर उससे कुछ अपराध भी हो जाता है तो वो लायबल नहीं होता है। Involuntary INTOXICATION can be excused if the accused due to such INTOXICATION is incapable of differentiating right and wrong or knowing the nature of the act. 1551 में INTOXICATION के ऊपर पहली बार एक केस इंग्लैंड में हुआ था, that is Reninger versus Fogossa। ये केस में अक्यूज्ड को डेथ पेनल्टी दिया गया था, भले ही वो एक्ट करने के समय सीवियरली इंटॉक्सिकेटेड था, लेकिन उसे INTOXICATION का डिफेंस नहीं मिला। नाइनटीन सेंचुरी तक INTOXICATION को डिफेंस नहीं माना जाता था, लेकिन बाद में नाइनटीन सेंचुरी के एंड तक इसमें धीरे-धीरे बदलाव आने लगे। नशे की वजह से अगर किसी से अपराध हो जाता है तो उसे सेक्शन 85 में डिफेंस मिलता है। चलिए सेक्शन 85 को डिस्कस करते हैं। सेक्शन 85 का हेडिंग है act of a person incapable of judgement by reason of INTOXICATION caused against his will. Heading से ही पता चल जाता है कि INTOXICATION इनवॉल्यूंटरी है।
Section 85 says nothing is an offense which is done by a person who at the time of doing it is by reason of intoxication incapable of knowing the nature of the act or that he is doing what is either wrong or contrary to law, provided that the thing which intoxicated him was administered to him without his knowledge or against his will. Section 85 कहता है कि कोई एक्ट अपराध नहीं है जो कि नशे की हालत में किया गया हो। जब वो एक्ट व्यक्ति के द्वारा हो रहा था उस समय वो इतना इनकेपेबल था कि अपने एक्ट का नेचर क्या है उसके समझ में नहीं आ रहा था, या वो जो कर रहा था वो गलत था या लॉ के विरुद्ध था, उसके समझ में कुछ नहीं आ रहा था। ऐसे कार्यों को अपराध नहीं माना जाएगा। सेक्शन 85 में एक कंडीशन दिया है, INTOXICATION के वजह से जिस व्यक्ति के द्वारा जो अपराध हुआ है वो INTOXICATION उसके नॉलेज के बगैर हुआ हो या उसके इच्छा के विरुद्ध हुआ हो, ऐसे केस में ही उस व्यक्ति को सेक्शन 85 में डिफेंस मिलेगा। एक एग्जांपल लेते हैं, एक पार्टी में ए बी के सॉफ्ट ड्रिंक में शराब मिला देता है, ये बात बी को पता नहीं था और वो सॉफ्ट ड्रिंक वो पी देता है। उसके बाद बी को नशा हो जाता है। बी को इतना नशा हो जाता है कि घर जाने के समय वो किसी दूसरे के वॉलेट को अपना वॉलेट समझ के उठा लेता है। यहाँ पे बी को चोरी के लिए लायबल नहीं किया जाएगा क्योंकि यहाँ पे बी को धोखे से नशा करा दिया गया था। सिर्फ इनवॉलंटरी INTOXICATION साबित कर देने से सेक्शन 85 में डिफेंस नहीं मिलेगा। उसके साथ ये भी साबित करना होगा कि उस INTOXICATION के वजह से व्यक्ति इतना इनकैपेबल हो गया जिस वजह से वो एक्ट का नेचर क्या है या वो गलत है या कॉन्ट्ररी टू लॉ है, उसके समझ में कुछ नहीं आया, तब जाके सेक्शन 85 में डिफेंस मिलेगा। अगर सेक्शन 84 और 85 को देखेंगे तो ये दोनों में ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। सेक्शन 84 के ऊपर मैं पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ, अगर आप वो देखना चाहते हैं तो इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वो देख लीजिएगा। सेक्शन 84 में व्यक्ति के द्वारा अपराध अनसाउंडनेस ऑफ माइंड के वजह से होता है, जबकि सेक्शन 85 में इनवॉल्यूंटरी INTOXICATION के वजह से होता है। दोनों ही सेक्शंस में एक बात कॉमन है, वो है कि जो एक्ट होता है उसका नेचर क्या है, या वो गलत है या कॉन्ट्ररी टू लॉ है, वो व्यक्ति के समझ में ना आए, तब जाकर किसी को डिफेंस मिलता है। Venkappa Kannappa Chowdary versus State of Karnataka case में अक्यूज ने सेक्शन 85 में INTOXICATION का डिफेंस लिया था। कोर्ट ने उसके प्ली को रिजेक्ट कर दिया और उसे सजा दिया क्योंकि अक्यूज ने अपनी मर्जी से नशा किया था। एक लैटिन मैक्सिम है, that is qui peccat ebrius luat sobrius, that is one who sins when drunk should be punished when he is sober. Voluntary drunken person will be liable as if he was sober when he did it. It must be considered as an aggravation rather than a defense. Presume किया जाता है कि जो व्यक्ति वॉलंटरी INTOXICATION करता है और उसके बाद कुछ एक्ट करता है वो उसी तरह लायबल होगा जैसे कि वो नशा करने से पहले करता।
That is voluntary intoxication is not excusable. Section 86 voluntary intoxication की बात करता है। ये सेक्शन किसी को पूरी तरह से डिफेंस नहीं देता है, सजा की मात्रा को थोड़ा कम कर देता है। मर्डर को culpable homicide not amounting to murder में कन्वर्ट कर देता है, लेकिन किसी को पूरी तरह से डिफेंस नहीं देता है, क्योंकि जो खुद से नशा करता है उसे भी पता होता है कि वो सही नहीं कर रहा है। उसके नशे के वजह से उसके द्वारा कोई अपराध भी हो सकता है। सेक्शन 86 का हेडिंग है offence requiring a particular intent और knowledge committed by one who is intoxicated. Section 86 ऐसे अपराध के बारे में कहता है जिसके लिए स्पेशल इंटेंशन और नॉलेज की ज़रूरत पड़ती है। कुछ ऐसे अपराध होते हैं जिसके लिए पर्टिकुलर इंटेंशन और नॉलेज की ज़रूरत पड़ती है। जो खुद से नशा करता है और उससे कुछ ऐसा अपराध हो जाता है तो उस व्यक्ति को डिफेंस नहीं मिलता है। अब चलिए सेक्शन 86 को डिटेल में डिस्कस करते हैं। Section 86 says in cases where an act done is not an offence unless done with a particular knowledge और इंटेंट। इसका मतलब कोई एक्ट अपराध नहीं है जब उसे पर्टिकुलर नॉलेज और इंटेंशन के साथ ना किया जाए। यहाँ पे सेंटेंस को नेगेटिव फॉर्म में दिया गया है, जिसका मतलब है कोई एक्ट अपराध तब होता है जब उसे पर्टिकुलर नॉलेज और इंटेंशन के साथ किया जाए। स्पेसिफिक इंटेंशन और नॉलेज मेंस रिया फॉर्म करता है और इस मेंस रिया के वजह से कोई एक्ट अपराध होता है। जिस व्यक्ति ने अपनी मर्जी से नशा किया और स्पेशल इंटेंशन या नॉलेज के साथ अपराध किया, वहाँ पे सेक्शन 86 को कंसिडर किया जाता है। जहाँ पे मेंस रिया सिर्फ इंटेंशन की वजह से फॉर्म होता है, वहाँ पे सेक्शन 86 एप्लीकेबल नहीं होता है। जैसे कि चोरी के लिए डिसऑनेस्ट इंटेंशन रहना ज़रूरी है, वहाँ पे सेक्शन 86 अप्लाई नहीं होगा। इंटेंशन प्रिजम्पशन से हाईएस्ट डिग्री होता है, इसीलिए इंटेंशन को प्रिज्यूम नहीं किया जाता है। अक्यूज्ड का इंटेंशन था, ये बर्डन ऑफ प्रूफ हमेशा प्रोसिक्यूशन के ऊपर ही रहता है। प्रिजम्पशन ऑफ नॉलेज ड्रॉ किया जाता है, इसीलिए जिन अपराधों में इंटेंशन और नॉलेज दोनों हैं उन पर ही सेक्शन 86 अप्लाई होता है, जैसे कि कल्पेबल होमिसाइड। इसके बाद सेक्शन 86 क्या कहता है, चलिए डिस्कस करते हैं। A person who does the act in a state of intoxication shall be liable to be dealt with as if he had the same knowledge as he would have had if he had not been intoxicated. अगर कोई व्यक्ति नशे की हालत में अपराध करता है तो वो उस एक्ट के लिए लायबल होगा जैसे कि वो नशे के बिना वो करता। अगर वो अपने डिफेंस में कहेगा कि वो इतना नशा कर चुका था कि वो अपने एक्ट का नेचर क्या है उसको समझने के लिए वो इनकेपेबल था, फिर भी वो लायबल होगा क्योंकि वो अपनी मर्जी से नशा किया था। हर रीजनेबल पर्सन को पता होता है कि कितना नशा करने से वो अपने ऊपर कंट्रोल नहीं रख सकता है। एक ही सिचुएशन में वो बच सकता है। वो क्या है, चलिए सेक्शन को देखते हैं। Section 86 says unless the thing which intoxicated him was administered to him without his knowledge और अगेंस्ट हिज विल. इसका मतलब जिस चीज़ की वजह से उसे नशा हुई थी उसे उसके नॉलेज के बिना या उसके इच्छा के विरुद्ध ना दी गई हो, ऐसे केस यानी इनवॉलंटरी INTOXICATION के केस में ही वो लायबल नहीं होगा। यहाँ पे फिर से सेक्शन 85 आ गया, तो फिर सेक्शन 85 और 86 में डिफरेंस क्या है?
सेक्शन 85 हर ऑफेंस को कवर करता है, जबकि सेक्शन 86 में जिन ऑफेंस के लिए स्पेशल इंटेंशन और नॉलेज की ज़रूरत पड़ती है वहाँ पे अप्लाई होता है। सेक्शन 85 कंप्लीट इम्यूनिटी देता है, जबकि सेक्शन 86 पार्शियल इम्यूनिटी देता है। अब चलिए कुछ इंपॉर्टेंट केस लॉस के ऊपर डिस्कस करते हैं। एक केस था that is R versus Mead. ये 1909 का केस था। ये केस में अक्यूज ने वॉलंटरी INTOXICATION किया था और सेक्शन 86 में उसने डिफेंस लिया था। इस केस में इंग्लिश कोर्ट ऑफ अपील ने हेल्ड किया कि अगर कोई व्यक्ति नशे की वजह से अपने एक्ट का प्रकृति और उसके परिणाम को जानने के लिए असमर्थ था तो ऐसे केस में उसकी सज़ा को थोड़ा कम किया जा सकता है, जैसे कि मर्डर को manslaughter that is culpable homicide not amounting to murder में कन्वर्ट किया जा सकता है। Director public prosecutor versus Beard के केस में अक्यूज को मर्डर के लिए सजा दिया गया था। ये केस में हाउस ऑफ लॉर्ड्स ने हेल्ड किया कि नशे की वजह से अगर कोई पागल हो जाता है तो उसे डिफेंस मिलेगा। व्यक्ति के वायलेंट एक्ट को जस्टिफाई करने के लिए सिर्फ ये एस्टेब्लिश कर देना कि ड्रंकनेस के वजह से माइंड अफेक्टेड हो गया था, ये काफ़ी नहीं होगा, क्योंकि प्रिज्यूम किया जाता है कि हर व्यक्ति को पता होता है कि उसके एक्ट का नेचुरल कंसिक्वेंसेस क्या होगा। INTOXICATION से रिलेटेड एक बहुत ही फेमस केस है that is Basdev versus state of Pepsu. ये केस में अक्यूज को मर्डर के लिए कन्विक्ट किया गया था, उसे सेक्शन 86 के अंडर बेनिफिट नहीं मिला। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया कि अनडाउटेडली अक्यूज्ड वॉलंटरी INTOXICATION में था, लेकिन मर्डर से पहले और बाद में उसके एक्ट को देखकर ये कहा जा सकता है कि वो इतना भी नशे में नहीं था कि उसके एक्ट का नेचर और कॉन्सिक्वेंसेस को नहीं जान पाया। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट के सेंटेंस को अपहेल्ड किया और अक्यूज को मर्डर के लिए लायबल किया। INTOXICATION के ऊपर बहुत सारे केसेस हैं, जैसे कि R versus Lipman, Bablu alias Mubarak Hussain versus state of Rajasthan, Das Kanda versus state of Odisha, Bhagwan Tukaram Dange versus state of Maharashtra. 2020 का एक केस है that is Suraj Jagannath Jadhav versus state of Maharashtra. और भी बहुत केसेस है, लेकिन हर केसेस को तो डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है। ये था सेक्शन 85 और 86। कुछ वजह से मैं वीडियो सही समय पे अपलोड नहीं कर पा रही हूँ, आगे से करने की कोशिश करूँगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे please like and share this video and don't forget to subscribe this channel. Take care and goodbye friends.